नमस्कार, इलेवन Special देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं राजदा। पश्चिम सिंहभूम के किरीबुरू में एक शिक्षक पर जिस तरीके से छात्राओं ने आरोप लगाया कि वो शिक्षक उनके साथ छेड़छाड़ करता था और उनके गले में जूतों चप्पलों की माला पहनाई गई। सबसे पहले ये रिपोर्ट देखें और उस पर बात करते हैं।
के किरीबुरू में गुरूजी की पापकथा, अश्लील वीडियो दिखाकर छात्राओं से छेड़खानी। पश्चिमी सिंहभूम के किरीबुरू में शिक्षक ने अपनी इस शैतानी दिमाग से गुरु और शिष्य के रिश्ते को शर्मसार कर दिया है। बड़ा जामदा बस्ती के राजकीय उत्क्रमित मध्य विद्यालय खास जामदा के शिक्षक की घिनौनी करतूत सामने आई है। शिक्षक प्रेम कुमार पर आरोप है कि वो अश्लील वीडियो दिखाकर छात्राओं से छेड़खानी करता था। प्रेम कुमार जबरन छात्राओं को अपनी गोद में बैठाता था और उन्हें मोबाइल पर अश्लील वीडियो दिखाता था। इतना ही नहीं, इस दौरान उस पर छात्राओं से अश्लील हरकत करने का भी आरोप है। यही नहीं, शिक्षक पर छात्राओं के शौचालय में जबरन घुसने और विरोध करने पर छात्राओं से मारपीट का भी आरोप है। गुरूजी की पापकथा की जानकारी जैसे ही सामने आई, गुस्साई महिलाओं ने आरोपी शिक्षक को चप्पल की माला पहनाई, मुंह पर कालिख पोता और पूरे बस्ती में घुमाया। यही नहीं, चप्पल की माला पहनाकर महिलाओं ने आरोपी शिक्षक को पैदल ही बड़ा जामदा मुख्य सड़क से होकर रेलवे स्टेशन तक ले गई, जिसके बाद बड़ा जामदा पुलिस ने आरोपी शिक्षक को हिरासत में ले लिया। लेकिन महिलाओं का आक्रोश शांत नहीं हुआ। महिलाओं ने आरोपी शिक्षक प्रेम कुमार पोद्दार को जेल भेजने की मांग को लेकर थाने का घेराव किया है। जामदा बस्ती की महिलाओं ने कहा है कि आरोपी शिक्षक पर कार्रवाई की मांग को लेकर महिला संगठन ने डी सी को भी पत्र लिखा है। फिलहाल पुलिस छात्राओं और महिलाओं की शिकायत की जांच कर रही है। news eleven Bharat के लिए किरीबुरू से कर्मवीर की रिपोर्ट। पश्चिमी सिंहभूम के किरीबुरू में गुरूजी की पापकथा, अश्लील वीडियो दिखाकर छात्राओं से छेड़खानी। पश्चिमी सिंहभूम के किरीबुरू में शिक्षक ने अपनी इस शैतानी दिमाग से गुरु और शिष्य के रिश्ते को शर्मसार कर दिया है। बड़ा जामदा बस्ती के राजकीय उत्क्रमित मध्य विद्यालय खास जामदा के शिक्षक की घिनौनी करतूत सामने आई है। शिक्षक प्रेम कुमार पर आरोप है कि वो अश्लील वीडियो दिखाकर छात्राओं से छेड़खानी करता था। प्रेम कुमार जबरन छात्राओं को अपनी गोद में बैठाता था और उन्हें मोबाइल पर अश्लील वीडियो दिखाता था। इतना ही नहीं, इस दौरान उस पर छात्राओं से अश्लील हरकत करने का भी आरोप है। यही नहीं, शिक्षक पर छात्राओं के शौचालय में जबरन घुसने और विरोध करने पर छात्राओं से मारपीट का भी आरोप है। गुरूजी की पापकथा की जानकारी जैसे ही सामने आई, गुस्साई महिलाओं ने आरोपी शिक्षक को चप्पल की माला पहनाई, मुंह पर कालिख पोता और पूरे बस्ती में घुमाया। यही नहीं, चप्पल की माला पहनाकर महिलाओं ने आरोपी शिक्षक को पैदल ही बड़ा जामदा मुख्य सड़क से होकर रेलवे स्टेशन तक ले गई, जिसके बाद बड़ा जामदा पुलिस ने आरोपी शिक्षक को हिरासत में ले लिया। लेकिन महिलाओं का आक्रोश शांत नहीं हुआ। महिलाओं ने आरोपी शिक्षक प्रेम कुमार पोद्दार को जेल भेजने की मांग को लेकर थाने का घेराव किया है। जामदा बस्ती की महिलाओं ने कहा है कि आरोपी शिक्षक पर कार्रवाई की मांग को लेकर महिला संगठन ने डी सी को भी पत्र लिखा है। फिलहाल पुलिस छात्राओं और महिलाओं की शिकायत की जांच कर रही है। news eleven Bharat के लिए किरीबुरू से कर्मवीर की रिपोर्ट।
पश्चिमी।
कर्मवीर हमारे साथ मौजूद है। कर्मवीर, जिस तरीके से एक शिक्षक का ऊंचा ओहदा होता है, लेकिन इस शिक्षक ने अपनी सारी हदें पार कर दी। अभी तक कुछ कार्रवाई हुई है इस आरोपी शिक्षक पर या नहीं?
जिस तरह से महिलाएं प्रदर्शन कर रही थी वहां पर कि जल्द से जल्द इसे जेल भेजा जाए, और उसके बाद बाहर थाने के बाहर उनका घेराव कर लिया गया था। तो उस जगह पे थाना प्रभारी के द्वारा एक लिखित शिकायत करने की बात की गई, फिर महिलाओं द्वारा वहां पर जो है लिखित शिकायत दी गई। उसके बाद अब जेल भेजने की तैयारी में जुटी हुई है पुलिस। जी,
हम्म। छात्रों का क्या कहना है?
क्योंकि शिक्षक लगातार इस तरह की हरकतें करता होगा, उन्हें धमकियां भी देता था छात्राओं को, तो उनका क्या कहना है?
छात्राओं का कहना है कि जो शिक्षक हैं वो गोद में बुलाते थे और गोद में बैठाते थे, फिर उसके बाद अश्लील वीडियो दिखाते थे, उनके उनके शौचालय में साथ में चले जाते थे। इसकी लगातार जो है उनके साथ प्रताड़ित किया जाता शिक्षक के द्वारा और कई तरह की गंदी बातें की जाती थी और कई बच्चियां जो हैं इनकी शिकार हो चुकी हैं। तो लास्ट में अपने परिजनों के बाद जो।
ये तो छात्राओं।
छात्राएं जो है वो लगातार परेशान हो चुकी थी इस शिक्षक से, और आखिरकार इस गुरु का जो करतूत है वो सामने आया। महिलाओं ने चप्पल की माला पहनाकर पूरे गांव में घुमाया और अब कार्रवाई की मांग कर रही है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कर्मवीर जानकारी के लिए। तो शिक्षक पर छात्राओं ने अश्लील वीडियो दिखाने और छेड़खानी का गंभीर आरोप लगाया है। इससे गुस्साई महिलाओं ने आरोपी शिक्षक को चप्पल की माला पहनाकर पूरे बस्ती में घुमाया। इतना ही नहीं, आरोपी को जेल भेजने की मांग को लेकर थाने का उन्होंने घेराव भी किया।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।